Hey dosto, aapka swagat hai Infinitygyan के एक और fresh video में। आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप बिल्कुल फ्री में alibaba cloud में WordPress का website host कर सकते हो। तो इस सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहिए। तो आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल Infinitygyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथों साथ बेल आइकन को भी आप प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो आपको पता होगा कि alibaba cloud के अंदर आप वन ईयर के लिए बिल्कुल फ्री में WordPress का website host कर सकते हो और अलीबाबा के अंदर आपको मिलेगी cloud hosting. जैसे कि पहले गूगल क्लाउड प्रोवाइड करता था वन ईयर के लिए, अब गूगल क्लाउड ने इसको कम कर दिया है, यानी कि थ्री मंथ कर दिया है। लेकिन alibaba cloud के अंदर आपको powerful cloud hosting one year के लिए बिल्कुल फ्री में मिलेगा। तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर कि किस तरह से आप बिल्कुल फ्री में आपका WordPress का website alibaba cloud के अंदर होस्ट कर सकते हो। आज के वीडियो के अंदर मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगा, अकाउंट कैसे बनाते हैं, किस तरह से अकाउंट को एक्टिव करते हैं, इसके बाद WordPress इंस्टॉलेशन, डोमेन कनेक्ट करना, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर सिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको सिंपल गूगल के अंदर लिखना है अलीबाबा, इसके बाद यहाँ पर आपको लिखना है क्लाउड और फ्री ट्रायल आपको सिलेक्ट करना है। जैसे आप Alibaba cloud free trial search करोगे तो जितनी भी तो यहाँ पर एड है इसको स्किप करके आपको सबसे पहला जो लिंक मिलेगा इसको आपको ओपन करना है। ये वाला लिंक है, इसको आपको ओपन करना है। तो यहाँ पर सिंपल इसके ऊपर हम, इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। इसमें से सिंपल आपको यहाँ पर क्रिएट फ्री अकाउंट का एक बटन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद के स्टेप के अंदर क्रिएट योर अलीबाबा अकाउंट, वहाँ पर आपको आपका ईमेल और पासवर्ड ऐड करना है। तो जिस ईमेल के मदद से आप आपका अलीबाबा का अकाउंट बनाना चाहते हो वो ईमेल आपको लिखना है। इसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड चूज करना है, पासवर्ड को कंफर्म करना है और इसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको आपका जो ईमेल है इसको वेरीफाई करना है। तो यहाँ पर आपको जो भी आपने ईमेल ऐड किया है इसके ऊपर एक वेरिफिकेशन कोड सेंड करना है। अब क्या करना है, सिंपल हम ओपन करेंगे गूगल, इसके बाद जीमेल। तो जीमेल के अंदर आपको alibaba cloud की तरफ से एक वेरिफिकेशन नंबर आया होगा, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। ये जो नंबर है वो आपको यहाँ पर पेस्ट करने हैं, वेरीफाई बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो आपका जो ईमेल है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा।
यहाँ पर आपको देखा देगा आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। इसके बाद आपको आगे के स्टेप के अंदर यहाँ पर अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना है। तो जनरली अगर आप ब्लॉगिंग के लिए alibaba cloud का जो फ्री ट्रायल है इसका आप यूज़ करो तो आपको इंडिविजुअल ही चूज़ करना है। इसके बाद आपको जाना है नीचे, यहाँ पर आपको बिलिंग इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है। तो यहाँ पर आपको बने इतनी कोशिश करनी है कि जो आपकी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन है, मतलब कि जो आपकी सही इन्फॉर्मेशन है वही आपको यहाँ पर ऐड करनी है। तो यहाँ पर मैंने सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन ऐड कर दी है, नेम, इसके बाद एड्रेस और आपका जो रनिंग मोबाइल नंबर हो वो मोबाइल नंबर। इसके बाद आपको आपका जो मोबाइल है इसको वेरीफाई करना है। तो मोबाइल नंबर लिखा है, इसके सामने आपको वेरीफाई का बटन होगा, इसके ऊपर प्रेस करना है। तो जो भी आप तो जो भी आपने मोबाइल नंबर ऐड किया है वो मोबाइल नंबर के ऊपर आपको एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, ओटीपी, वो आपको लिखना है। इसके बाद वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको देखा देगा हमारा मोबाइल नंबर सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक ऑप्शन, अगर आप इसको स्किप करते हो तो आपके मोबाइल नंबर के अंदर जो प्रमोशनल ऑफर के डील्स के मैसेज वगैरह आएंगे alibaba cloud की तरफ से। अगर आप इसको नहीं चाहिए, अगर आपको इसको नहीं चाहिए तो सिंपल आपको इसको टिक करना है। इसके बाद सिंपल हम क्या करेंगे, सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका पेमेंट मेथड ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको पता होगा पेटीएम सबसे आसान पेमेंट मेथड है। ये आपको आपके अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए पेमेंट मेथड ऐड करना पड़ता है। तो यहाँ पर हम चूज़ करेंगे पेटीएम। तो पेटीएम के सामने बाइंड का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर आपका पेटीएम नंबर ऐड करना है। इसके बाद ये नंबर के ऊपर आपको वेरिफिकेशन कोड सेंड करना है। कोड आ चुका है। कोड लिखने के बाद आपको ऐड नाउ के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको देखा देगा आपका जो अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो चुका है और यहाँ पर लिखा है success, you are all set, start your free trial now. तो इसके नीचे आपको एक और बटन दिखाई देगा फ्री ट्रायल का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे फ्री ट्रायल के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको आपका जो फ्री ट्रायल है इसके अंदर आपको प्लान चूज करना है। सबसे पहले आपको देखा जाएगा अगर आप ये कंप्लीट फ्री ट्रायल को वन ईयर के लिए यूज़ करना चाहते हो तो इसके अंदर आपको रिसोर्सेज कम मिलेंगे। अगर आप ज़्यादा रिसोर्सेज चाहते हैं तो ये जो आपका कंप्लीट ट्रायल का टाइम पीरियड है वो कम हो जाएगा। जैसे कि अगर आप वन कोर वन सी और वन जी बी मेमोरी यूज़ करते हैं तो वो चलेगा वन ईयर के लिए। अगर यहाँ पर आप two core two G B memory वाला सी पी यू यानी कि सर्वर चूज़ करते हैं तो ये आपको चलेगा, तो ये आपको मिलेगा तीन मंथ के लिए। तो अगर आप एक न्यू ब्लॉग बना रहे हैं तो मेरे ख्याल से सबसे पहला जो प्लान है वो आपके लिए परफेक्ट है, जिसके अंदर आपको वन कोर वन सी पी और वन जी बी मेमोरी मिलेगा और ये चलेगा कम्प्लीटली वन ईयर के लिए। तो बाय डिफ़ॉल्ट यही सिलेक्ट है, सिंपल आपको सिलेक्ट करके ट्राई नाउ के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके सामने एक पॉपअप ओपन होगा, इसके अंदर आपको सबसे पहले तो जो आपका डेटा सेंटर है वो चूज़ करना है। तो इंडिया के अंदर से रहकर आप WordPress का वेबसाइट वगैरह होस्ट करते हो या तो इंडिया के अंदर रहकर अलीबाबा का आप यूज़ करते हो तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर जो इंडिया चूज़ करना चाहिए। इंडिया के अंदर अलीबाबा का जो डेटा सेंटर है वो मुंबई के अंदर है, तो यहाँ पर हम चूज़ करेंगे इंडिया। इसके बाद यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन इसके अंदर किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं करना है। यहाँ पर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जो चूज़ करना है कि कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करके आप अपने सर्वर को आगे जाके यूज़ करना चाहोगे। तो जिस ऑपरेटिंग के बारे में आपको ज़्यादा पता है वो आप चूज़ कर सकते हो, या तो डायरेक्टली अगर आपको आपके सर्वर के अंदर WordPress इंस्टॉल करना है, आपको लिनक्स के बारे में इतना कुछ खास पता नहीं है तो डायरेक्टली यहाँ पर आपको WordPress का भी ऑप्शन मिलता है। तो बाद में आप इसको चेंज कर सकते हो, या तो आपके एक सर्वर के अंदर आपको मल्टीपल वेबसाइट वगैरह ऐड करना है तो ये जो कंप्लीट सर्वर है इसको आपको मैन्युअली कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। लेकिन आप एक नॉन टेक के पर्सन है, आपको ये सब के बारे में नॉलेज नहीं है, तो सिंपली यहाँ से आपको WordPress 4.9.8 ऑन लैम्प उबंटू 16 चूज करना है। बाद में ये ऑटोमेटिकली अपडेट होके जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा ओएस का और WordPress का वो आपको मिल जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम चूज करने के बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके ट्राई नाउ के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर ट्राई नाउ बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद अगर कुछ एरर आती है और फिर से आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का मैसेज आएगा। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सिंपल आपको यहाँ पर ओके के ऊपर क्लिक करना है। इसको यहाँ से आप क्लोज कर दीजिए। तो सिंपली आपको आपके मेनू के अंदर कंसोल का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद सिंपल यहाँ पर हम ओके बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको मेनू के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको ई सी एस के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप ई सी एस के ऊपर क्लिक करोगे इसके बाद आपको मेनू के अंदर एक इंस्टेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। देखिए जैसे आप इंस्टेंट के ऊपर क्लिक करोगे तो जो रिसेंटली जब हम ट्राई नाउ के बटन के ऊपर क्लिक कर रहे थे तो जो सर्वर डिप्लॉय हो रहा था वही सर्वर आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो कई बार इंटरनल एरर की वजह से ऐसा होता है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर एरर आता है तो डायरेक्टली आपको ई सी एस के अंदर जाकर इंस्टेंट के ऊपर क्लिक करना है, तो आपका जो सर्वर है वो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। अब हम क्या करेंगे, सिंपल सबसे पहले तो इसका जो डिस्क है इसको चेंज करेंगे, मतलब कि जो स्टार्टिंग के अंदर हमने इसके अंदर उबंटू चूज़ किया था, इसका पुराना वर्जन। तो हमें क्या करना है, इसके अंदर डायरेक्टली WordPress इंस्टॉल कर देना है। तो किस तरह से सबसे पहले तो आपका जो कंप्लीट सर्वर है इसको आपको स्टॉप करना होगा। तो सर्वर को यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको स्टॉप का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। स्टॉप के अंदर आपको फोर्स स्टॉप सिलेक्ट करना है, वरना आपका जो सर्वर है इसको स्टॉप होने में कुछ टाइम लग सकता है। लेकिन यहाँ पर आपको सिंपल फोर्स स्टॉप को सिलेक्ट करके टिक मार्क करके ओके बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको आपका जो सर्वर है इसका स्टेटस चेक करता रहना है कि ये जो जैसे स्टॉप होता है इसके बाद आपको कंप्लीट आपका जो सर्वर है इसका डिस्क रिप्लेस करना है। तो यहाँ पर आपको देखा देगा हमारा सर्वर सक्सेसफुली स्टॉप हो चुका है। इसके बाद सिंपल आपको फिर से आपका जो सर्वर है इसको टिक करना है। अब देखिए जब तक आपका जो सर्वर है वो स्टॉप नहीं होगा तब तक आप आपके सर्वर की डिस्क को चेंज नहीं कर सकते। तो इसको स्टॉप करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद आपको सर्वर को सिलेक्ट करना है, मोर के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है, डिस्क एंड इमेजेस के ऊपर क्लिक करना है और आपको सिंपल रिप्लेस सिस्टम डिस्क के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको ओके बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद के स्टेप के अंदर आपको यहाँ पर इमेज के अंदर मार्केट इमेज के ऊपर जाना है। इसके बाद सिलेक्ट फ्रॉम इमेज मार्केट के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली WordPress सर्च करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने सर्च किया WordPress, सर्च बटन के ऊपर आप क्लिक कीजिए। अगर आपका फ्री ट्रायल एक्टिव है तो आपको प्राइसिंग के अंदर जीरो जीरो ही दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं। अब देखिए WordPress का जो भी यहाँ पर वर्जन है वो इस, इसको आपको यहाँ पर नहीं देखना, क्योंकि बाद में आप अपने डैशबोर्ड के अंदर भी इसको चेंज कर पाएंगे। आपको यहाँ पर सिंपल दूसरा जो WordPress है इसको सिलेक्ट करना है। तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा यूज़ के ऊपर क्लिक करना है। WordPress हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद सिंपल आप इसके बाद आपको सिक्योरिटी सेटिंग के अंदर पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड ऐड करना है। तो यहाँ पर पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग चूज़ करना है, वरना आपका जो सिंपल पासवर्ड है वो यहाँ पर वर्क नहीं करेगा। पासवर्ड मैंने यहाँ पर लिख लिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और आपको क्रिएट ऑर्डर के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद के स्टेप के अंदर आपको यहाँ पर फाइनल परचेस करना है। पेमेंट आपको किसी भी प्रकार का नहीं करना है, ये जस्ट एक प्रोसेस होता है। तो यहाँ पर सिंपल आपको परचेस बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको देखा देगा कॉन्ग्रेचुलेशन परचेस सक्सेसफुली। इसके बाद सिंपल आप फिर से कंसोल बटन के ऊपर आप क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर आपको कंप्लीट आपके WordPress की इन्फॉर्मेशन दिखाई देगी कि आपका जो WordPress का कंप्लीट प्लान है वो किस डेट को एक्सपायर होगा 2021 के अंदर, यानी कि वन ईयर के बाद ये एक्सपायर होगा। तो ये हो गया WordPress हमारे सर्वर के अंदर, यानी कि हमने डेस्क को सक्सेसफुली चेंज कर दिया है। अब आपको यहाँ पर मेनू के अंदर कंसोल का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है तो आपका मेन कंसोल ओपन होगा। इसके बाद आपको जाना है फिर से मेनू में ई सी एस के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको इंस्टेंट के ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आपका जो सर्वर है वो यहाँ पर अभी रनिंग मोड में है। तो सिंपल आपको अब करना क्या है कि यहाँ से आपको जो पब्लिक आईपी मिलता है, मतलब कि इंटरनेट है वो आपका पब्लिक आईपी है। इसके बाद प्राइवेट आईपी आपको नीचे दिखाई देगा। तो आपको आपका जो पब्लिक आईपी है इसका यूज़ करना है। सिंपल इसको आप कॉपी कीजिए, इसके बाद आपके ब्राउज़र के अंदर ओपन कीजिए। तो यहाँ पर आपको देखा देगा आईपी अभी आपका वर्क नहीं कर रहा है। तो सिंपल आपको करना क्या है, सिंपल आपको आपके जो सर्वर के अंदर सिक्योरिटी ग्रुप्स ऐड करने हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपल आपको लास्ट में ऑप्शन दिखाई देगा नेटवर्क एंड सिक्योरिटी, इसके अंदर आपको ऑप्शन होगा सबसे पहला सिक्योरिटी ग्रुप्स का। इसके बाद आपको आपके सर्वर के सामने एक ऑप्शन होगा ऐड रूल का, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से आपके मेनू के अंदर क्विक रूल क्रिएशन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको दो सिक्योरिटी ग्रुप्स ऐड करने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर चूज़ करना है एच टी टी पी, इसको टिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको टी सी पी के अंदर twenty one slash twenty two add करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑथोराइजेशन ऑब्जेक्ट के अंदर zero point zero point zero point zero slash zero add करना है और आपको सिंपल ओके बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपको एक रूल ऐड करना है। यहाँ पर आपको H T T P S choose करना है। इसके बाद टी सी पी के अंदर thirty one slash thirty two, इसके बाद आपको यहाँ पर फिर से ऑथोराइजेशन ऑब्जेक्ट के अंदर zero point zero point zero point zero slash zero, इसके बाद आपको ओके बटन के ऊपर क्लिक करना है। ये हो गया, यहाँ पर हमने रूल सक्सेसफुली ऐड कर दिया है। इसके बाद फिर से आपको जाना है आपके इंस्टेंट के अंदर। यहाँ पर एक बार आपका जो सर्वर है इसको आपको रीस्टार्ट करना है। यहाँ पर आप सिंपल रीस्टार्ट चूज करके ओके बटन के ऊपर क्लिक कीजिए, आपका सर्वर है वो स्टॉप होगा। इसके बाद फिर से रीस्टार्ट होगा। तो हमारा सर्वर रीस्टार्ट हो चुका है, मतलब कि स्टॉप होकर फिर से स्टार्ट हो चुका है। अब हम सिंपल क्या करेंगे, ये आईपी को यहाँ से कॉपी करेंगे। अब दूसरे ब्राउज़र के अंदर इसको ट्राई करेंगे, आईपी पेस्ट करेंगे, इसके बाद इसको ओपन करेंगे। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि WordPress इंस्टॉलेशन का ऑप्शन आ चुका है। सिंपल आपको ये जो आपका कंप्लीट आईपी है इसके अंदर सबसे पहले WordPress इंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पर सबसे पहले लैंग्वेज चूज़ करेंगे, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे।
वेबसाइट के टाइटल के अंदर जो भी आप डोमेन इसके साथ कनेक्ट करेंगे इसका टाइटल, इसके बाद यूज़र नेम के अंदर रखेंगे एडमिन और पासवर्ड के अंदर जो भी आपको पासवर्ड रखना है वो यहाँ पर आप रख सकते हो। यहाँ पर पासवर्ड चूज़ कर लीजिए। इसके बाद जी जो यहाँ पर हमारा ईमेल और इंस्टॉल WordPress के ऊपर हम क्लिक करेंगे, लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। सेम आईपी को कॉपी करके हम हमारे सेम ब्राउज़र के अंदर जाएंगे और यहाँ पर इसको एक्सेस करेंगे। तो अब आपको देखा जाएगा कि आपका जो WordPress का लॉगिन पेज आ चुका है। जो भी आपने पासवर्ड रखा है, पासवर्ड यूज़र नेम लिखकर सिंपल हम लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि WordPress का डैशबोर्ड सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है कि इसके साथ डोमेन नेम कनेक्ट करना है। आपके पास दो रास्ते हैं। आप Alibaba Cloud के अंदर ही डोमेन जो परचेस करके आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। आपको जो अलीबाबा है इसका मेन होम पेज ओपन करना है तो वहाँ से आपको डोमेन परचेस करने का ऑप्शन मिलेगा। आप फ्री टायर के अंदर काफ़ी चीप प्राइस में डोमेन नेम रजिस्टर कर पाएंगे। प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के अंदर आपको जाना है। इसके बाद यहाँ पर डोमेन एंड वेबसाइट का ऑप्शन फाइंड करना है और आपको डोमेन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से आप एक न्यू डोमेन नेम रजिस्टर करके आपके ब्लॉग के साथ आप कनेक्ट कर पाओगे। सिंपल आपको यहाँ से जो काफ़ी सारे डोमेन अवेलेबल है, डॉट टेक, डॉट एक्स वाई जेड जैसे, डॉट साइट जैसे आपको काफ़ी चीपेस्ट प्राइस में यहाँ से मिल जाएंगे। इसके बाद अगर आपके पास कहीं और अपने डोमेन नेम लेकर रखा है और इसको आपको कनेक्ट करना है तो वो कैसे करना है, वो तो बहुत ही आसान है। आप बीच में क्लाउडफ्लेयर का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको क्लाउडफ्लेयर का यूज़ नहीं करना है तो डायरेक्टली आपका जो डोमेन है इसको आप कनेक्ट कर सकते हो। हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपल क्लाउडफ्लेयर का बीच में यूज़ करेंगे तो आपका जो डोमेन तो आपका जो डोमेन है इसके अंदर बिल्कुल फ्री में आपको एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाएगा। आपको जाना है गूगल के अंदर, यहाँ पर आपको लिखना है क्लाउडफ्लेयर, इसको हम ओपन करेंगे। इसके बाद सिंपल यहाँ पर हम साइन अप करेंगे। तो यहाँ पर हमारा अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। हमारा डोमेन का नाम है G K Q N M dot com, ये हमारा डोमेन है। इसके बाद एड साइट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर फ्री प्लान चूज़ करेंगे, कंफर्म प्लान के ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू बटन के ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमारे डोमेन के अंदर हमें नेम सर्वर चेंज करने हैं। तो मेरा ये जो डोमेन है वो नेमचीप के अंदर है। इसके सामने मैनेज का ऑप्शन है, वहाँ पर हम क्लिक करके सिंपल इसका जो यहाँ पर नेम सर्वर है इसको चेंज करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला जो नेम सर्वर हमें ऐड करना है यहाँ पर इसके बाद ये दूसरा है, इसको कॉपी करेंगे और सिंपल यहाँ पर पेस्ट करेंगे। इसके बाद सिंपल इसको अपडेट कर देंगे। तो नेम सर्वर सक्सेसफुली चेंज हो चुके हैं। यहाँ पर नेमचीप को एक बार रिफ्रेश करेंगे और नेमचीप को यहाँ से हम क्लोज़ कर देंगे। अब आपको थोड़ी देर वेट करना है, आपका जो नेम सर्वर चेंज होकर आपका डोमेन क्लाउडफ्लेयर के अंदर जब एक्टिव होगा, इसके बाद आगे की प्रोसेस करनी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डन चेक नेम सर्वर के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ स्टेप आएंगे, जिसके अंदर सबसे पहला स्टेप है, अगर आपको आपके साइट के अंदर बिल्कुल फ्री में एस एल सर्टिफिकेट ऐड करना है तो यहाँ से आपको फ्लेक्सिबल चूज़ करना है क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। इसके बाद ऑलवेज यूज़ HTTPS को आपको एनेबल करना है और डन बटन के ऊपर क्लिक करना है। अभी आपका जो डैशबोर्ड ऐसे ही रहेगा जब तक आपका डोमेन है वो क्लाउडफ्लेयर के साथ कनेक्ट नहीं होता। तो यहाँ पर थोड़ी देर हम वेट करते हैं, जैसे हमारा डोमेन क्लाउडफ्लेयर के अंदर एक्टिव होता है इसके बाद आगे की प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा हमारा वेबसाइट सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। वेबसाइट कनेक्ट होने के बाद सिंपल आपको जाना है डीएनएस के अंदर। यहाँ पर आपको दो रिकॉर्ड ऐड करने हैं। सबसे पहला रिकॉर्ड आपको ऐड करना है ए रिकॉर्ड। यहाँ पर आपको नेम के अंदर एट द रेट ऐड करना है और आईपी एड्रेस के अंदर जो आपको जाना है आपके Alibaba Cloud के अंदर, और यहाँ से जो आपका इंटरनेट आईपी एड्रेस यानी कि पब्लिक, इसको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कीजिए। इसके बाद आपको सेव बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको एक और रिकॉर्ड ऐड करना है, वो होगा आपका सीनेम रिकॉर्ड। तो यहाँ से सीनेम रिकॉर्ड, इसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू और आपको टारगेट के अंदर जी के क्यू एन ए मतलब कि आपका डोमेन का नाम और आपको सेव बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो आपको तो आपके यहाँ पर दो रिकॉर्ड सक्सेसफुली ऐड हो चुके हैं और सिंपल अब आपको थोड़ी देर वेट करना है। थोड़ी देर के बाद आपको आपके डोमेन के साथ आपका वेबसाइट एक्सेस करने की कोशिश करनी है, तो आपका वेबसाइट कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने थोड़ी देर वेट किया है। अब वो क्या करते हैं, सिंपल ये जो डोमेन है इसको ओपन करते हैं, J K Q N A dot com और एंटर। तो यहाँ पर आपको देखा देगा कि वेबसाइट ओपन हो रहा है, लेकिन अभी इसके अंदर प्रॉपर वैसे एस एस एल सर्टिफिकेट एनेबल नहीं हुआ, इसलिए इस प्रकार का इंटरफेस आ रहा है। अब यहाँ पर सिंपल हम क्या करेंगे, डब्ल्यू पी एडमिन और WordPress का डैशबोर्ड ओपन करेंगे। तो यहाँ पर जो भी पासवर्ड ऐड किया था वो पासवर्ड और एंटर। तो आपको क्या करना है कि आपके डैशबोर्ड के अंदर आपको आपका डोमेन कनेक्ट करना है। अभी आपका वेबसाइट आईपी के साथ एक्सेस हो रहा है, सिंपल इसको आपको चेंज करना है तो जाना है सेटिंग में, जनरल के ऊपर आप क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको देखा देगा आपका जो WordPress का यूआरएल है, साइट यूआरएल और एड्रेस, इसके अंदर आपको सिंपल आपका डोमेन नेम ऐड करना है।
तो यहाँ पर आपको देखा देगा हमारा जो डोमेन है वो परफेक्टली कनेक्ट हो चुका है G K Q N A dot com. तो सिंपल अब हम क्या करेंगे, WordPress के अंदर लॉगिन करने के लिए हमारा डोमेन नेम यूज़ करेंगे। तो डोमेन नेम, इसके बाद डब्ल्यू पी एडमिन और एंटर। तो आपको दिखा देगा कि लॉगिन पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर लिखेंगे एडमिन, इसके बाद जो भी हमने पासवर्ड ऐड किया था वो पासवर्ड, इसके बाद लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा हमारा डैशबोर्ड सक्सेसफुली ओपन हो चुका है विथ डोमेन नेम, और आप अपने डैशबोर्ड को यहाँ से कम्प्लीटली एक्सेस कर पाओगे। तो ये वीडियो यहीं तक था, जिसके अंदर मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बताया कि किस तरह से आप अलीबाबा का अकाउंट बना सकते हो, इसके अंदर सर्वर डिप्लॉय कर सकते हो, WordPress इंस्टॉलेशन, इसके बाद डोमेन नेम कनेक्ट करना, सब कुछ इसके अंदर कवर हो चुका है। तो इस तरह से आप Alibaba Cloud के अंदर आपका जो WordPress का वेबसाइट है वो बिल्कुल फ्री में वन ईयर के लिए होस्ट कर सकते हो। ये आपको देखा जाएगा G K Q N A dot com और ये अभी Alibaba Cloud के अंदर सक्सेसफुली होस्टेड है। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा ये पोस्ट ओपन हो चुका है हेलो वर्ल्ड, मतलब कि इसके अंदर WordPress परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो यहाँ तक आप ट्राई कीजिए अलीबाबा के अंदर आप अपना WordPress का ब्लॉग होस्ट कीजिए बिल्कुल फ्री में वन ईयर के लिए। अब आपको इसके अंदर किसी भी प्रकार का इशू आता है, आपको एरर आता है, तो आप कमेंट्स मुझे कीजिए और कमेंट्स के अंदर आप मुझे बताएं कि इसे इस प्रकार का इशू आ रहा है, एरर आ रहा है। तो जितने भी जो कमेंट्स आपके होंगे इसमें से मैं कमेंट्स रीड करके एक सेपरेट वीडियो बनाकर जितने भी जो आपके डाउट हैं वो सॉल्व कर दूंगा और जितने भी जो आपको एरर वगैरह आ रहे हैं इसका भी मैं आपको सॉल्यूशन दे दूंगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल फ्री में वन ईयर के लिए Alibaba Cloud के अंदर आपका WordPress का वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। Thank you for watching this video.